वेलकम डू स्टडरी पाइंट आप सभी का स्वागत है आपके पने डुटूब चैनल स्टरी पाइंट में मैं सियोम सुकला आप सभी दोस्तों का हरदिक स्वागत करता हूँ आज के वीडियो के माध्यम से हम लोग चर्चा करेंगे महा संग्राम रिवीजन क्लास 2023 के बारे में आपको बता तो भूगोल में आपको जब बीए फोर्ट समस्टर में आप होते हैं दिखाने का प्रियास करूँगा तो महा संग्राम रिवीजन क्लास का मतलब आप लोग जानते हैं चलिए समझने का प्रियास करते हैं कि आखिरकार इस प्रसन का उत्तर क्या होगा और जो प्रसन पूछे जाएंगे उनके उत्तर को आपको कैसे लिखना है आपको कोई चीज याद नहीं करवाऊंगा ना आपको कुछ याद करने की जरूरत है बस आपको वीडियो को अंतक देख लेना है एक ही काम करना है चुकि इसमें मैं आपको सरल सरल भासा में बताने का प्रियास करूँगा ताकि आपके समझ में आ जाए पहला परसाब देखेगा भूतापिय उर्जा भूतापिय उर्जा ये क्या होती है तो भूतापिय उर्जा वह उर्जा होती है जिसे पिर्थवी में संग्रहित ताप से निकाला जाता है पृतवी में आपको बता दूँ से पृतवी के अंदर आप देख रहे हैं जिसे ज्वाला मुखी का फटना हो गया या आप देखते होंगे कि भूकम पाते हैं भूस खलन होता है या नाना परकार के इसी गत बिधियां होती है पृतवी के अंदर अंदर ठीक है तो वो सब एक गठन से खनिज के रेडियो धर्मी छए से छए माने होता है प्रकार से जो मलबा होता है वो उससे और सता पर आवसोसित सवर उर्जा से उत्पन होती है यह होता है भूतापिय उर्जा भूतापिय उर्जा की बात किया है तो भूतापिय उर्जा लागत प्रभावी विस्वस वसनिये टिकावू समपोशणिये और परियावड के अनकूल होता है लेकिन एतिहासिक रूप से या प्लेट विववर्तनिक सीमाओं के निकट के छित्रों तक सीमित रहिए आप देखते हैं प्लेट विववर्तनिक सिध्धान्त आपको पता होगा वो जो प्लेट टक्टानि थेयरी आप देखते हैं एक बेखती कि यह पताने उनका ध्यान नहीं आ रहा है मुझे नाम थोड़ा सा तो उनकी एक प्रकार से प्लेट टक्टानिक जो थेयरी है उनकी अगर बात की जाए लेकिन जब प्लेटे आपस में टकराती है तो उनसे उर्जा उत्पन होती है और उनकी से वलित परवतों का निर्माड होता है तो कोबर का भूसनती सिध्धान भी इस बात की पुष्टी करता है दुनिया की जितने वलित परवतों का निर्माड हुआ है वो कहीं न कहीं पे आप देख रहे हैं भूतापी उर्जा से ही जो है आपस में जब अंदर अंदर फिर भोसनती से मलबा उपर जाता है और वोलन के परड़ाम सुरूप वलन माने होता है इस परकार से ठीक है ऐसे से परबतों का अंद्रमाड हो जाता है तो ये सब उर्जा के द्वारा ही होता है हाल ही के तकनीकी विकासों ने मलब टकनिकललाजी जब डबलप हुई उन्होंने ब्योहार संसादनों की सीमाओं और आकार को नाठकी रूप से विस्तार किया है विसेश रूप से ग्रह तापन जैसे अनुप्रियोगों के लिए बड़े पैमाने पर दोहन की संभावनाओं को भी देखा मलब खोला है तो भूतापिय एक उर्जा का स्रोत है और उन्ही उर्जा को परकार से इकठा करने के लिए उन उर्जा को संग्रहित करने के लिए उस उर्जा से नाना परकार की गत्विधिया करने के लिए अब बैग्यानिक लोग लगे हुए है और भूतापिय ग्रीन हाउस गैसों को छ देखते हैं जो गतिज उर्जा होती है नदियों से तो उससे बिजली बना याती है ऐसे ही आप देखते होंगे कि हर एक चीज से एक प्रकार से उर्जा से ही बिजली बगर आप बना सकते हैं और बहुत फाइदा होता है तो भूत आप ये क्वें होते हैं और उनकों से ग्रीन house gas का मलब क्या होता है जिसे मीथेन हो गया जलवास हो गया ठीक है ये सब हो गये ठीक है और भी गैसे हैं जो कि green house gases के लिए important है carbon dioxide हो गया cfc हो गया ये सब ठीक है जो धरती के भीतर गहरे फसी होती है ये गैसे green house gases लेकिन ये उस सरजन उर्जा के प्रती यूनिट के हिसाब से जीवास मींधन की तुल्ला में बहुत कम होती है और धीरे धीरे जो होती है वो एक प्रकार से बाहर निकलती है परडाम सरूब भूत आप ये उर्जा में बैस्विक गर्मी को कम करने की छमता खासर के कभी-कभी जो गर्मी चुकी बढ़ती है ग्रीन हाउस गैसे का मलब क्या होता है ये भूमंडली ये तापन में एक प्रकार से उसका जो ताब होता है भूमी का मलब हूमंडल का उसको बढ़ाने में जो ग्रीन हाउस गैसे सोती है important भूमिका निबाती है यदि उन्हें जीवास मीधन क अस्थान पर व्यापक रूप से इस्तिमाल किया जाए तो एक प्रकार से आप गर्मी को कम कर सकते हैं उन्हीं जो गैसे बाहर निकलती उन्हीं गैसों को एक प्रकार से उन्हीं गैसों से आप उर्जा इकठा कर सकते हैं और भी दूसरा काम कर सकते हैं ठीक है अगला प्रसंद बूतापी उर्जा एक 90 संसाधन आप मां सकते हूं नहीं संसाधन अगला प्रसंस संसाधन किसे कहते हैं तो मानों के द्वारा आकलित और भरोसा किया हुआ या किसी वस्तू या पदार्थ का वह गोड़ या छमता और जो है कार या संक्रिया जो मानविये परिसंपत्ति बन ज ठीक है और भी तमाम प्रकार के अभरक हो गया सोना चांडी से लेकर के टीन प्लेटिनियम तमाम प्रकार के ऐसे धातू है जो की धातू हो गये गैसे तमाम सारी है ठीक है आधातू है तो ये सब क्या है ये सब संसाधन ही है इसके अलामा आप देखते हैं कि जल हो गया मिट रुटी हो गई वाइओ है यह सब भी एक संसाधन है ठीक है देखें आगे समझेंगे और समझ में आएगा विप दार्थ to में या उर्जा के स्रोवत जिस पर उर्जा की जो संसाधन होते हैं वो उर्जा भी परदान करते चाहे वाईओ की बात की जाए चाहे जल की बात की जाए चाहे भूमी की बात की जाए भूतापी ए उर्जा तो ये सब एक प्रकार से उर्जा देने वाले संसाधन है या उर्जा के स्रोत कहे जाते हैं जो एक प्रकार से संसाधन होते हैं खासर कि उर्जा प्रदान करते हैं एनरजी देते हैं ये त किसी बात को आप दूसरे सब्दों में भी कह सकते हैं कि किनी निश्चित उद्देश्यों की पूर्ती के लिए जो भी उपाय काम में लाए जाते हैं वे संसाधन कहलाते हैं और इनमें आवसरों के लाब उठाने की छमता और अपने को कठनाईयों से बाहर निकाल लेने की छम समलित होती है इसमें ठीक है संसादनों का प्रियोग करते समय किसी ब्यक्ति की पूर्व कलपना करते हैं और इस ब्यक्ति की अवसकताओं की पूर्टियों और सहायताओं के लिए प्रियुक्त किये जाने मले पदार्थों दथा उपायों की कि गुड की अनुमानित मात्राओं और अभिमोलियों का बोध उन संसादुनों से होता है मानों के द्वारा अनुमानित उन गुडों से यह परकट होता है कि कोई वस्तू ऐसी है जो किनी ऐसे निश्यत देशों के पूर्ती कर सकती है जिन पर कोई मानों सहायता या पूर्ती के लिए निर्भर करता है कोई मिला करके मनुस मिट्टी पर भी निर भर है कोईले पर भी निर भर है पेट्रोलियम पर आज आगर पेट्रोलियम खतम हो जाए तो आप देखो कि एक परकार से उर्जा का बहुत बड़ा भाग एक परकार से या हिंदुस्तान में जो गाड़ी मोटर चल जह ले हैं हिंदुस्ताने पूरे प्रथवी पर तो पेट्रोलियम औगारा से डीजल से पेट्रोल से इनी सबसे चले गए साजकल पूरे भारत के घर-घर में प्रकार सप्लाई हो चुका है तो आप देखते हैं कि वो सब जैसे अगर ये सब संसाधनी तो हैं कब खतम हो जाएं कुछ पत जल का उपियोग खाने खाना बनाने के लिए पीने के लिए और विनाना प्रकार के काम के लिए करता है वाईव का प्रयोग सांस लेने में प्राण वाईव के लाती आकसीजन तो कई परकार की उत्योंगा एसे दैनिच्जी स्वेज नहर का बहुत महत्व है ये बात आप ध्यान रखेंगे स्वेज नहर आर्थिक दिश्टी से बहुत उपयोगी है और आपको बता दूँ स्वेज नहर की बात किया है तो भूमद सागर को लाल सागर से जोडती है या नहर और इसकी खुदाई जो हुई थी अठारा सो 69 इस बी में अलक्जेंडरिया में इस्थित फ्रांसिसी दूतावास के एक इंजिनियर थे फर्डिनेंट डी जो है फर्डिनेंट डी लेलेप्स ठीक है तो इन्होंने क्या करा था इन्होंने इसकी खुदाई करी थी किसने करी थी भाई उनका नाम क्या है फर्डिनेंट डी लेसेप्स तो फर्डिनेंट डी लेसेप्स के निर्देशन में जो है इसकी खुदाई सुरू हुई थी 1869 में और नहर का निर्मार जो है दस वर्थों में लगबग पूरा हुआ और 1869 में आप देखेगा नहर का उधगाटन हुआ 1869 में मलब खुदाई मलब शुरू तो हुई लेकिन उसके आद में छे नहर यहाँ पर कर लिजेगा जो कि दस वर्थों के बाद में उधगाटन हुआ और सुईज नहर के द्वारा यूरोपिय देशों और भारत बंगला देश इंडोरेसिया यह सभी ACI देशों के बीच की जो दूरी थी एक परकार से यूरोप को लेकर के वो कम हुई इसके अलामा स्वेज मार्ग के द्वारा आप देखते लीबरपुर से मुंबई तक आप देख लीजिएगा लगबग 8000 किलोमीटर जो है वो कमी आई है उसमें और लीबरपुल और याको उपयोगी है ब्यापार की दिष्टी से अगर आप देखिएगा ब्यापार एक दिष्ट कोड से बहुत जादा उपयोगी है कौन सी नहर स्वेज नहर ठीक है इससे अंतराश्ट ये ब्यापार को प्रोसाहन मिला है और विसेश करके ग्रेट ब्रिटन और कामन बेल्थ के ज इतलब नहीं होता है कामन बेल्थ में वे सभी देश अक्सर आ जाते हैं जिन पर कभी न कभी इंगलेंड का सासन रहा है ऐसे देश उनको कामन बेल्थ का देश कहा जाता है ग्रेट ब्रिटन में आप देखते हैं तीन देश वैसे सामिल हो जाते हैं ठीक है आयरलेंड उत्त तरीके से प्रगती कर रहे हैं सौयस नहर के बन जाने से आपको बंदा दू बहुत इंधनों की बचट हो वज़त होई है इनधन के बचट के साथ ही साथ आपको बता दू कि कम समय भी लगते हैं दूरिया कम हो गई है कम समय में अधिक से धिक ब्यापार हुआ है अंतर अश्टे ब्यापार को बढ़ावा मिला है यूरोप और एसिया की दूरी कम हुई है ठीक है नाना परकार के फाइदा हुई है दूसरी नहर है इसी परकार से पनामा नहर पनामा नहर जो है यह अटलांटिंग महासागर और प्रसांत महासागर को मिला और इस नहर का उद्गाटन जो है 15 आगस्त 1914 इस भी को हुआ था यहा नहर 82 किलो मीटर लंबी है और नहर की चोड़ाई 16 किलो मीटर है इसकी गहराई कम से कम 12 किलो मीटर के आसपास है तो 12 मीटर के आसपास है किलो मीटर नहीं गहराई की बात हो रही मीटर में होगी ठीक है त इसमें तीन अस्थानों पर लाक्स लगे हुए है ठीक है कौन कौन से अस्थान पहला अस्थान गातून लाक्स अटलांटिक सीरे पर लगा हुआ है पैडरो लाक्स जो लगा हुआ है बीच में लगा हुआ है और मेरा फ्लोर्स लाक्स जो है एकदम सीरे पर लगा हुआ है नह यूरोप और अमेरिकन देशों को जोडने के लिए एक परकार से ये नहर बहुत उपयोगी है ठीक है और इससे बहुत जादा ब्यापार एक दिश्ट कोर्ड में बढ़ावा मिला है और अंतराश्टी ब्यापार को बहुत जादा एक परकार से लाब हुआ है पनामा नहर के बन जाने से सबसे पहली बात संयुक्त राज अमेरिका के पूर्भी यों पस्चिमी भाग में एक प्रकार से मित्रता हुई है और इकठा हो गए है संयुक्त राज अमेरिका के पूर्वी और दक्षडी अमेरिका के पूर्वी भाग में एक परकार से बन जाने से बहुत फायदा हुआ है संयुक्त राज अमेरिका के पूर्वी भाग और एसी आई देशों में भी एक प्रकार से थोड़ा अंतराश्टी ब्यापार बढ़ा है संयुक्त राज अमेरिका के पूर्वी भाग और आश्टेलिया नियूजिलेंड में भी ऐसी सिच्वसन देखने को मिली संयुक्त राज अमेरिका में दक्षडी अमेरिका के पूर्वी भाग का पूर्वी भाग और दक्षडी भाग तो इन सभी में आपस में पनामा नहर के बन जाने से बहुत लाब हुआ है वियापार में और अंतराश्टी वियापार को प्रो맛्साहन मिलाए खोब जाम करके पाचवा परसन आप देखिएगा जबरदस परसने बहुत ही important परसन है वान्थियूनेन की किर्सी पेटी के बारे में बताएं वान्थियूनेन की किर्सी पेटी के बारे में आपसे पुछा जा रहा है important परसने परिच्छा के दिश्टी से बहुत important है ठीक है ये बात ध्यान रखिएगा पनामा नहर जो है एक प्रकार से बहुत important है दक्षडी अमेरिगा की पश्चमी तटको पनामा से बहुत प्रोसान मिला है कोलंबिया से पेट्रोलियम और काफी बोलिबिया से खनी जुत पादन चीली का तांबा जस्ता टीन और पेरू में आप देखें नाइट्रेट होता है तो उसका तो खास करके बहुत ज़्यादा एक प्रकार से ब्यापार को बढ़ावा मिला है अगला प्रसमें वान थ्यूनेन की किरसी पेटी वान थ्यूनेन के अनुसार इस बिलग परदेश में केंदरिये नगर के चार और छे संग केंद पहला पर्थम पेटी पर्थम पेटी में साख सबजी और दूद का उत्पादन होता है दोतिये पीटी में दोतिये पीटी जो है किरसी की उसमें लकडी का उत्पादन होता है तीसरी पेटी में आप देखते हैं गहन किरसी होती है और अन का उत्पादन होता है चरतुर्थ पेटी में अनाज उत्पादन के साथ साथ परती भूमी भी है चारागाह के लिए पंचम पेटी जो है वांति उने जो बाटा किरसी के पेटी में अनाज उत्पादन के लिए और परती भूमी है चारागाह के लिए इसके लाओ छटी पेटी में आप देखिएगा पसु पालन जो है प्रकार से important होता है छटी पेटी में तो इस प्रकार के ये छे पेटियां हैं जिसके बारे में वान्थ उनेन ने बताया अपना किरसी माडल प्रसुत किया संसार को उन्होंने हला कि और भी किरसी परदेशों में अलग-अलग बाटा है लेकिन यहां पर आप देखिएगा तो उन्होंने छे पेटियों के बारे में बताया है जिसके बारे में हमने आपको बता दिया तो वान्थ उनेन की जो किरसी पेटी है वो इस प्रकार से कुछ आ पर आचुखा i soda pen क्या है i soda pen क्या है भई तो यह एक जर्मन भाज़ा का सब्द है i soda pen और जिसका हिंदी में आर्थ होता है परिवहन लागत सामान परिवहन लागत वाले बिंदों से बनाए जाने वाले देखा को i soda pen कहते हैं मलब एक प्रकार से जो परिवहन लागत होती है जैसे कि कहीं से ब्यापार करना हुआ तो उसमें परिवाहन लागत बहुत important भूमका निभाता है महलब कहीं से आप जैसे सौधी अरब से तेल आता है या कहीं से तेल आता है तो उसमें लागत मूली बहुत ज़्यादा हो जाती चुकि एक परकार से जितना महलब लाने में बहुत ज़्यादा तेल का खर्चा होता है बहुत ज़्यादा एक परकार से जो है टाइम भी टाइम तो लगता है इसके साथी साथ बहुत ज़्यादा खर्चा लगता है तो वो होता है आई सोडा पेन मलब समान परिवाहन लागत वाले जो बिंदू होते हैं उन बिंदू से बनाई यानि रेखा को हमाई सोडा पेन कहते हैं अगला परसन तीसरा परसन तरतियक क्रियाएं क्या होती है देखे तरतियक क्रियाओं जो होती है अगर उनकी बात की जाए तो तरतियक आर्थिक क्रियाओं के अंतरगत हुए सभी क्रियाओं सामिल होती है जो प्राथमिक और दोतियक आर्थिक क्रियाओं से प्राप्त उत्पाद और वस्तू को भोगता ब्यापारी तक पहुँचाती ह इसके अंतरगत परिवाहन हो गया, संचार हो गया, यह सब सामिल होता है, दोतियक करसी में जैसे कि माल लेते हैं, आपको मैं बता दू क्या क्या, जैसे मनुस जो है, उसमें एक परकार से मनुस को मिट्टी मिलिया, वो खेती करता है, मनुस को एक परकार से प्राकरतिक संसदन क्या है वह एक परकाड से क्या कर रहा है वो एक परकाड जेसे जंगल में लखडी है अब लखडी म 보시 है प्रकरती के द्वारा पेड़ बनाये गया अब क्रेड़ी से पाहले संद्र में थैथ है आप उस पेड़ की कटाई करके ऐगर कुर्सी बना दोगे तो कुरिसी क्या हो गई दोतियक क्रिया कलाप हो गया कुरसी प्राथमिक क्रिया कलाप आप पेड़ को काटे करके मलब काटेंगे पेड़ एक प्रकार से प्राथमिक क्रिया कलाप हो गया पसू पालन हो गया प्राथमिक क्रिया कलाप खेती करना प्राथमिक क्रिया कलाप लेकिन अगर एक प्र करकार से हो जाएगा आपका दुतियक क्रिया कलाप ठीक है और उसी को संचार और इन सभी का साहरा ले करके परिवहान का साहरा ले करके व्यापारिक दिष्ट कोड से करेंगे तो दुतियक क्रिया कलाप हो होती है इसके अंतरगत निर्माड खनन आदिको समलित किया था कोई किसी भी वस्तू का निर्माड किया था इसे लकड़ी से बेड़ सोपा ये बनाना ठीक है खनिज चुकि मिली विया लेड़ी पहले से तो उसको एक प्रकार से मोडिफाइड करना दोतियक क्रियकलाप हो गया ठीक है चुकि मालते हैं आपको कहीं पर अभरक मिल गया तो अभरक को आप मोडिफाइड करेंगे उसको सफाएगे फिर उसको बेचेंगे तो ये दोतियक क्रियकलाप में आ जाएगा ठीक है या कोई भी चीज आपको मिला तो जैसे मिला तो वो तो प्राथमिक हो गया और उसको संचार और परिवहन के माद्यम से ब्यापार किया तो तरतियक क्रियकलाप ठीक है अगला प्रसांप की स्किन पर आ जुका है नवा नंबर परिवहन लागत परिवहन लागत क्या है भई तो ब्यापार माल स्वारी ब्यापारिक माल या औदोगिक कच्चे मालों की उत्पादित समागरियों के परिवहन में लगने वाले बे को परिवहन लागत कहते है मलब जो आने जाने खर्चा लगता है तेल पानी का जो गाड़ी चला पिट्रोल आता है तो उसमें भी एक परकार से लागत मूल लगता है तो वही होता है परिवहन लागत मलब की जो जैस लेडी खर्चा लगता है तो उसी खर्चे को हम परिवहन लागत करते हैं ठीक है और ब्यापार में परिवहन लागत को भी कहीं न कहीं पे उसमें आइड करके तब एक प्रकार से उस वस्तों की कीमत निधारित की आती है उसके मोली का अंकन किया जाता है ब्यापार में परिव अधिक खर्चीला भी हो जाता है क्योंकि उसमें बाधाओं को दूर करने में अधिक खर्चा लग जाता है जैसे परवतिये भागों को पार करने के लिए सुरंग या पुल बनाना ऐसे में दूरी वाला लंबा मार्ग अधिक उप्योगी हो जाता है चुकि अगर परवत को पहाड पर चड़ करके आने से आप बगल से निकलाओ दूसरे रास्ते से चले आओ ठीक है तो बिकल्ब जीवन में अगर रहेगा तो आप समेशा सक्सज रहोगे ठीक है ये चीज अपनाना बहुत जरूरी बात है अगला पर संतस्वा नमर पर साथ देखेगा रोपड या करसी तो एक फसली खेती होती है या और या करसी जो है बड़े बगानों के रूप में होती है मनलब एक परकार से बाग लगाना जिसको कहते हैं उसको होते हैं बगाती करसी जैसे केला हो गया बगाती करसी हो गई या आने परकार के ऐसे करसी ठीक है आपको बता दू बगात की खेती गन्ना की खेती केला की खेती ये सब होती है रोपड या बगाती किर्सी रोपड किर्सी में उन फसलों का उत्पादन अधिक होता है जिनके पदार्थों की मांगे पिछले दो सताबदियों से नगरिय संस्कृति के विकास के साथ साथ बढ़ती गई है और ये फसले खासरे गन्ना है रोपड फसलों में चाय है कहवा है यानि काफी कोको नारियल रबर सिसल रेसा ये सब सामिल होते हैं रोपड या बगाती हलाकि रोपड और बगाती का मतलब लगभग और लगभग 90% टेकी जैसा होता है ठीक है वही किरसी रोपड होती वही किरसी बगाती होती है तो रोपड पुछे बगाती पुछे यही आपको बता देना है बड़े ही आसानी से आपको नमबर मिल जाएगा अगला जो प्रस्नाया है बहुत ही आदा important है आपके परिच्छा में ये एकदम से पूछा जाने वाला प्रस्ण है देखें ग्यारवा प्रस्ण है निम्न ब्यापारिक संगठनों पर संशिप्त टिपड़ी करें अब देखें प्रस्ण है WTO WTO का मलब होता है World Trade Organization World Trade Organization का मलब होता है हिंदी में बिस्व ब्यापार संगठन बिस्व ब्यापार संगठन के बारे में आपको पचास सब्द में लिखने के लिए बूला जाएगा तो आब लिख सकते हैं कि अंतर आश्टी ब्यापार को बढ़ावा देने के लिए या अंतराच्टे ब्यापार को बढ़ावा देने ब्यापार में परिमाडा आतमक पर्तिबंदों को हतोत साहित करने तथा ब्यापार की समिस्या को सुलजाने के लिए 30 अक्टूबर को 1947 का समय है गयेट की गईबाद में इसी गयेट के स्थापना होती है और बात में इसी गैट संगठन को समाप्त करके WTU बना दिया आता है 1995 में 1947 में 30 अक्टूबर को गैट के स्थापना होती है G.A.T. की गैट का मलब होता जर्नल, एगरीमेंट, ट्रैफिक्स, लगकी टैरिप्स and ट्रेड ठीक है इसको बोलते हैं गैट अब इसी गैट को एक परकार से बना दियागा क्या WTU के नाम से समझ रहे हैं तो WTU आपके बारे में WTU जो है World Trade Organization बिसुब्यापार संगठन है जो की बिसुब्यापार को बढ़ावा देता है बिसुब्यापार में जो कमिया आती है या बिसुब्यापार से रिलेटर जो चीजे होती है उसका निधार करना हुआ किस देश को कैसा बियापार करना है तमाम परकार की चीजों के बारे में ये बताता है ठीक है आगे दिखिए गैट के बारे में अगर आपसे पुछे तो गैट क्या है भई तो गैट जो होता है गैट का अंग्रेजी मे इसका फुलपाम होता है जनरल एगरीमेंट टैरिप्स एंड ट्रेड और हिंदी में इसको बोलते हैं प्रसुल्क एवं ब्यापार का सामान समझोता ठीक है 30 अक्टूबर 1940 को अस्थापना की जाती है और बाद में इसको 1995 इसबी में WTU के नाम से इसको एक प्रकार से इस अंगठन को एक प्रकार समाप्त करके WTU के अस्थापना 1995 में इसका नाम बदल करके कर दिया जाता है अगला प्रसाब देखेगा आसियान आसियान यहनी A-S-E-A-N आसियान आसियान कंट्री जो है एक प्रकार से तो यह इसमें पांच देश सामिल है खासर के आसियान में पांच देश सामिल है ठीक है एक तो मलेसिया सामिल है एक सिंगापुर सामिल है एक थाइलेंड है और इ यह आसियान की 1975 इस भी में इसमें कितने देश सामिल है इसमें पांच देश सामिल है कितने देश भईया सामिल है पांच देश इसमें सामिल है ओके बहुत ही इंपॉर्टन तरीके से आप लोग समझ रहे हैं और बड़े अच्छे तरीके से आप लोग वीडियो को लाइक और स कर दीजेगा ताकि इसी प्रकार से और वीडियोज आपको मिलती रहें तो फिलिपाइन्स इंडोनेसिया सिंगापुर थाइलेंड और मलेसिया ये पांच देश इसमें सामिल हैं ये बात ध्यान रखिएगा इंपॉर्टन है परिच्छा के दिश्टी से और इन देशों ने प दावल या तेल या फिर अन्य और चीजों की या किसी भी चीज की किसी देश को कमी होगी तो वो सदस देश जो होंगे अन्य देशों के पेक्छा उसे ब्यापार में प्राथमिक्ता देंगे मलब पहले अगर मलेसिया में तेल खतम होता है तो इंडोनेसिया सोचेगा कि पह सिंगापूर हमेशा मलेसिया थाइलेंड इंडोनेसिया और फिलिपाइंस को प्रात्मिकता देगा ना कि अमेरिका और इंगलेंड को देगा या भारत को देगा तो आसियान कंट्री जहीं है पांच देश हैं आसियान के कौन-कौन से मलेसिया सिंगापूर थाइलेंड इंडो से बनाए रखने के लिए ब्रिटन ने ECM के विपरीज संग के अस्थापना करी ECM के अस्थान पर ECM के अस्थापना थी तो ब्रिटन ने क्या क्या ECM के विपरीज संग के अस्थापना करी इसका नाम European और इसके अंतरगत नार्बे इसमें सामिल है इसके अलामा सुईडन सामिल है सुर्जा लैंड सामिल है ठीक है इसके अलामा आस्ट्रिया सामिल है पुर्टगाल सामिल है फिल्लैंड सामिल है ब्रेटन भी सामिल है ब्रेटन के द्वारा ही बनाये गया तो ब्रेटन ये इतने देश सामिल है किसमें एफटा में एफटा मलब येवरोपियन सोतंतर व्याप ECM में समलित हो गए जिसे अब पर परिस्थिती थोड़ा उमल भ्यana जिस्के अब परिस्थ होड़ा बदल चुकिक यूद्ट सामिल हो चुकि 忙 aujourd देमार्क नंष investig और व्र गे noon बाAST अर उसमें पहिए फ्रेटा में भी सामिल जिसको वोलते है त fucked up क flavfight क्या होता है नाफटा का उल्फाव होगा North America Free Trade Organization या Agreement बोल दीजिए नार्थ या North American Free Trade Agreement या North America Free Trade Agreement या उत्तरी अमेरिका का जो Free व्यापारिक जो Agreement है या समझा होता है उत्तरी अमेरिका का मुक्त व्यापार समझा होता वो एक प्रकार से कहा जाता सार्फाब में उसको नाफटा या अमेरिका, मैक्सिको और कनाडा के बीच में एक व्यापार का समझा होता है एक जनवरी 1994 से प्रभाव में आता है नाफटा और इस समझा होते के कारण तीन देसों के बीच माल की ढुलाई पर लगने वाला कर जो है वो समाप्त कर दिया गया वलब इन तीनों देसों का आप आपस में व्यापार करने का तो यह होगा नाफटा संगठन अगला परसन है आपका जो है काम कान जो संगठन है आप देखेगा इस परस्त के गठन जो हुआ है यूरोप के समाजवादी डास्टों के द्वारा किया गया है इस सदस देश में आप देखते हैं पूर्वी जर्मनी सामिल है पोलेंड, चोकोसलाविया, बुलगेरिया, हंगरी, रोमानिया, अलबारिया और पूर्व सोबियत संग जो है, वो सामिल है आप देखते हैं पूर्व सोबियत संग में लगवक 15 देश सामिल थे लेकिन एक प्रकार से वो विखंडन हो गया रूसσα ईए सोबियत संग का तो वो सब देश अधिकतर सामिल है इसमें और इनके सदस देशों में पारस परिक सहकारिता से बिस्ष्ट वस्तों के उत्पादन और व्यापार पर बल दिया जाता है इस परिसद के मुख्यों देश से आर्थिक व्यापारिक और राजनीतिक में आपसी सहयोग देते हैं बुलगारिया, हंगरी, रोमानिया, अलबानिय पूर्व सोब्यस संग, जर्मनी, पूर्भी जर्मनी, पॉलेंड, चोको, सलाबिया, ये सब देश आपस में एक दूसरे का चाहे ब्यापारिक मामला हो, चाहे आर्थिक मामला हो, और चाहे राजनीतिक मामला हो, आपस में या आपसी सहयोग एक दूसरे को देते हैं, ठीक ह अगला संगठन है आपका OPEC OPEC ये सब प्रसन आपसे पूछा जा सकता था इसलिए हमने सुचा इसके बारे में आपको जानकारी दी जाए OPEC जो होता है ठीक है Organization of Petroleum Exporting Countries मलब की जो पेट्रोल को बेचने वाले देश हैं उन्ही का एक संगठन है OPEC इस संस्था का निर्माड 20 के प्रमुख तेल निरियातक देशों के द्वारा 1973 इस भी में जो है किया गया और इस संस्था का प्रमुख देश्था अंतराश्टे बजार में तेल की मात्रा तथा उसका मूल नियंत्रित करना जो कि ये लोग जब जितने लोग तेल मलब उत्पाजित करते हैं वो सभी लोग तेल जो की जो लोग बेच रहे हैं और उन्ही लोगों का संगठन है वो लोग आपस में मिल करके तेल कितने डाम में बेचना है और किस देश को देना किसको नहीं देना आपस में ही एक परकार से समझवता करके यही जो ओपेक संगठन है इसी के द्वारा सारी चीजे होती है ठीक है इसके सदस देशों में इरान है इराक है सौधी अरब है कतर है कुवेत है अलजीरिया है संयुक्त राज रब संयुक्त अरब अमीरात है बहरीन है लीविया है मिस्र है बेनो जोयला और इंडोनेसिया सामिल है ठीक है तो इतने हैं जो की पेट्रोल को बेचने वाले देश हैं और पूरा संसार जो है लगबग इनी देशों के उपर एक प्रकार से निर्भर करता है पेट्रोलियम के मामलों में इरान, इराक, साओधी अरब, कतर, कुबेट, अलजीरिया और बहरीन, लीबिया, मिसर, बेन जोहला, इंडोन करेंगे, तो उद्योगों में प्रियुक्त होने वाली वाक अच्छी समागरी, जिनका वजन उत्पादन प्रक्रियाओं में घटता नहीं है, बलकि एक समान होता है, वो सुद्धपदार्थ कहलाते हैं, और बाकी जो समान मलब जो घट जाता है, जैसे आप देखते हैं, छ सुद्धपदार्थ है, लेकिन सुद्धपदार्थ क्या है, जो आम का मियन आइटम होता है, जो बीच का गूदा होता है, ठीक है, तो वो सुद्धपदार्थ है, तो इसी प्रकार से उद्योगों में क्या होता है, जो खनन हुआ या कुछ भी चीज हुई, तो उसमें के पके कच्चे माल निकल आते महलब कच्चे माल के जो अच्छा माल बंता है उसमें कुछ बेकार material निकल गया और जो अच्छा material होता है उसी को सुद्ध पदार्थ कहते हैं ठीक है अगला परसंद तेरवा नमबर परसंद अस्थानिय करण भार तो अस्थानिय करण भार क्या है परती ग्याई उत्पादित पदार तता उसके लिए प्रियुक्त कच्चे माल का परिवहन किया भार अस्थानिय करण भार कहलाता है कच्चा माल कमलब जैसे कहीं से कच्चा माल हो रहा ह जैसे आप देखते होंगे कि भाई अगर जो है कच्चा माल जो होता रा मटेरियल जिसको कहते हैं तो कहीं से आता है तो कच्चे माल को फैक्टरी तक पहुंचने में जो लागत लगती है परिवान की वो होती है स्थानिय करण भार ठीक है अगला प्रसाम देखेगा इसके अलावा परियुक्त तकनीकी के अधार पर हम उद्योगों को बाड़ सकते हैं परियुक्त कच्चे माल जथा उतपादन के अधार पर अगर देखें तो उद्योगों को दो भागों बाटा जाता है और यही पर चली थे बिद्वानों ने इस पर जादा फोकस किया है स इसपात उद्योग, सीमेंट उद्योग, चीनी उद्योग, यहां पर एक प्रकार से क्या होता है, भार हरास मुलक उद्योग होते हैं और ऐसे उद्योग इसमें क्या होता है, प्राप्त उद्योग होता है, प्राप्त उद्योग होता है, गईर भार हरास मुलक उद्योग, यह जिन्हें ऐसे उद्योग जिन्हें प्रिक्त कच्चा माल और प्राप्त उत्पादन के भार में बहुत अंतर नहीं होता है उसमें गयर भार हरास मुलक उद्योग हम कहते हैं जैसे कि वस्तर उद्योग जो होता है उसमें कोई ज्यादा अंतर नहीं होता कच्चा माल जितना है उससे जादा कुल रा माटरियल नहीं निकलता, जादा उसको फैकने वाला मामला नहीं होता है, बहुत कम अंतर होता है, ठीक है, तो वह स्तुर्द्योग में, अगला परसाम देखेगा, ये परसनाब की परिच्छा में पूछा जाएगा, हरित करांती, ध्यान से देखिएगा हरित करांती के बारे में जान लिजिए, हरित करांती, जो है ग्रीन रेविलिउशन, तीसरी योजना अधी या तीसरी पंचवर्शी योजना में, सरकार ने किरसी छेतर में पैदा होने वाली गंभीर समिस्या का तकनीकी हल खोजने का प्रियास किया है, और इस प्रियास के परडाम सरूप किरसी छेतर में उतपादन में आश्चा जनक रूप सती ब्रगती से ब्रद्धी हुई थी, जिसे हरित करांती के नाम से पुकारा गया था, और हरित करांती से आसे देश में 19906 के बाद किरसी उतपादन में उस भारी ब्रद्धी से है, जो अल्पावधी अब ज्यादा उपस देने वाली उन्नत किसिम की बीज जो है और रासानिक और बरक जो है उनके प्रियोग के द्वारा एक प्रकार से ज्यादा से ज्यादा उत्पादन करना खासरी गेहूं और चावल की ठीक है तो ये एक प्रकार से किर्सितक्नीकी और उन्नत किसिम की बीज और फर्टिलाइजर का प्रियोग करके जहां पर गेहूं एक बीगे में एक कुंटल या दो कुंटल निकलता था आप गेहूं चार से तीन या चार या पांच कुंटल निकलने लगा ये हुआ ग्रीन डेविलियूशन ठीक है अगला पर साम देखेगा सोलमा नमर पर साम की स्क में कारखानों की संक्या से महतयों उद्योकों की अगर स्ठापित होता है तो वहाँ पर बजार का होना प्रमाशन नजदीग वहाँ पर परिवाहण एक परकार स्यानी की सनक इमार्क बढ़िया हो संचार यानि नेटवर्क बढ़िया और मुबाइल फोन से बातचीत हो जाए इसके अलामा कच्चे माल की सुविधाई बगल से मिल जाए इसके अलामा और भी अगर कोई दूसरा जो उसका को उद्योग है उद्योग मलब होता है यो सहयोगी उद्योग है वो भी बगल में मिल जाए तो वो होता है एक परकार से उद्योगी परदेश ठीक है अगला परसाब देखेगा सत्तरवा नमबर परसाब की स्केन पर आ चुका है भूम अंडली करण जैसे किमाल लेते हैं कहीं अगर दरजी की दुकान है तो मलब कहीं अगर मलब कपड़े बेचने की दुकान है खुला ठोक जो कपड़ा होता है कपड़ा भिक रहा है और बगलें दरजी की दुकान है तो दरजी की दुकान और बगल में कपडा मिला, तो तुरंग वहाँ से कपड़ा लिया, तुरंग सिलवा लिया, तो यह होता है उद्योगों का एक परकार से प्रदेश, ठीक है? चुद की बगल सारी चीज़े हैं, वैसे बगल में जहांपर चा मिल ला है, पर समुसा भी मिल जाए, यहांपर जहा वस्तु सेवा, पूजी और बौधिक संपदा का आप्रतिबंधित आदान प्रदान ही बैस्विकन कहलाता है मलब आप्रतिबंधित मलब होता है कोई बंधन ना हो और एक प्रकार से आदान प्रदान हो मलब की वस्तूओं का, सिवाओं का, पूझी का और बौधिक संपदा का आदान प्रदान हो तो ये होता है भूमंडली कंड या बैस्विकंड गुलोबला ये सन बैस्विकंड तभी संभो है जब ऐसे आदान प्रदान के मार्ग में किसी देश के द्वारा औरोध उत्पन ना किया जायत और इन्हें कोई ऐसी अंतराश्टे संस्ता संचालित करें जिसमें सभी देशों का विश्वास हो समान नियम के अनुसासन में रह करके जब सभी देश अपने ब्यापार और निवेश का संचालन करते हैं तो स्वाभाविक रूप से वह एक ही धारा में प्रवाहित होते हैं और यही बैस्विकर्ण होता है ठीक है समझ में आगी चीजे बैस्विकर्ण के मुख्य रूप से चार अंग है पहला अंगे देखे ब्यापार और ओधुकों को कम करना ताकि वस्तूओं का विभिन देशों में मलब की बिना रोक टोक के आदान प्रदान हो सके तो पहला काम तो यह होता है दूसरा बैस्विकर्ण का लाभ या बैस्विकर्ण के द्वारा यह होता है कि ऐसी परिस्थिती कायम करना जिसमें विभिन राज्यों में पूंजी का सुतंत्र रूप से प्रवाह हो सके और सभी देश आगे बढ़ सके तीसरा काम ऐसा वातावन कायम करना कि टेकनलाजी का निरवाध प्रवाह जो है हर एक देश में हो सके और लोग एक प्रकार से आगे बढ़ है चौथा बात यह कि विकासिल देशों के दिश्टी से कम महतपूर नहीं अईसा वातावन कायम करना जिसमें बिस्व के बिभिन देशों में स्रम का अंद्रवाध प्रवाह हो सके तो स्रम सभी जगा पर जा सके और सभी जगा पर पूंजी जा सके सभी लोग व्यापार कर सके सभी लोग अपना विकास कर सके यह होता है एक परकार से क्या यह होता है मेरे भाई क्या यह होता है एक परकार से बैस बिकड़ के द्वारा संभो ठीक है अठारवा नमर पर साम देखेगा किरसी प्रदेश किरसी प्रदेश ऐसे बर्स्ते छेत्र होते हैं जिसमें किरसी गध्दिसाओं में खासर के विशेस्था फसलों की किसमों और उनकी उद्पादन विधी में समरोपता मिलती है को किर्सी प्रदेस कहा देंसे किर्सी भूमी के उपयोग की बिसिष्टा जन्न संबधता मिलती है मलब जैसे एक ही जैसे अगर किर्सी होती है यहीं पर केवल पसुपालन हो रहा है उस एरिया में तो उसको एक किर्सी प्रदेस बोल दिया गया या कहीं पर केवल धान गेहूं हो रहा है तो उसको किरसी प्रदेश बोल दिया गया ठीक है डी विटिलसी का जो किरसी प्रदेश है उनका वर्गिगण मैंने आपको समझा रखा लेड़ी पहले से आप देख लिजेगा या सम्मधता बहुदा किरसी प्रदेश बिसेस रूप कहीं पर परकार से खासर के खुब गहन करसी की जाती कहीं पर निरवाह करसी जीवन के लिए की जाती है तो यह सब होती करसी प्रदेश अगला पर साम देखेगा उननीस नमबर पर सने फूट लूज उद्योग क्या है फूट लूज उद्योग सामानता है उद्योगों के ए भी अस्थान में अस्थापित के aya सकता है इस प्रकार के उद्योग में कच्छे माल की प्राप्ती अस्थान और अस्थापित पापित फैक्टरी या उद्योग के बीच माल परिवहन लागत का कोई परिभाव नहीं पड़ता है उधाड के तोर पर अगर आप समझे हीरा प्रसंसक्रण और मुबाइल कंप्यूटर का चिप निर्माड हो गया फूट लो जुद्योग का ये दो उधाड है हीरा प्रसंसक् क्रियाएं क्या होती है तो जीविको पारजन यानि कि यसे की किर्सी करना पसु पालन करना तो जीविको पारजन तथा जीवन यापन के लिए की जाने वाली आर्थिक क्रियाओं या उद्यमों को ब्यवसाय कहते हैं प्राथमिक क्रियाओं में भोजन तथा बन समागरी एक कराइब उध्योग की या स्थापना को प्रोसाहित करते हैं वह अस्थानिय कारणों how 25 चाहे लिए कि जैसे कि कहां पर अस्थापीत हो सकते हैं उध्योग अगर वह नहीं होंगे तो अस्थापित नहीं हो पाएंगे उद्योग अच्छ तरीक से नहीं चल पाएगा जैसे कि चाहे अगर बात की जाए जैसे कि पहला भगोली कारक अब भगोली कारक में कच्चा माल अगर बगल में मिल जाएगा तो फैक्टरी वहाँ पर अस्थापित होगी अगर सस्था और बहुत अच्छे मात्रा में कच्चे माल की उपलब्दी हो जाती है तो फैक्टरी लोग वहाँ पर अस्थापित करेंगे दूसरी बात सक्ती संसादानगर वहाँ पर एक परकार से स्रम सक्ती मिल गई या पावर मिल गया बिद्दुत मिल गया अच्छे तरीके से तो भी वहाँ पर एक परकार से उद्द्योग अस्थापित हो सकता है स्रम मिल गया पूझी मिल गयी परिवाहर मिल गया रोड बढ़ी है चका चक है ठीक है मजदूर मिल गया यानि स्रम मिल गया जिसको करते हैं बजार बगल में है तो वहाँ पर माल बना तुरंत हो तुरंत बिग गया तो इससे बहुत ज़्यादा फाइदा होता है उर्द्योग वहीं पर अस्थापित होते हैं जल आप उरती में अगर जल की भी एक प्रकार से उपयोगी हैं दूसरा कारक है आर्थिक कारक आर्थिक कारक में उद्योगों के अस्थापना के लिए भूमी भूमी का प्रबंद करना ठीक है संगठन उद्यम करता ये सब होने चाहिए ताकि संगठन बहुत सारे होते हैं जो संगठन एक परकार से ट्रेड को ले करके ब तुलन इसके अलामा कुछ है तिहासिक और ब्यक्तिकत कारक भी होते हैं, किसी भी उद्योग की अस्थापना को जो प्रभावित करते हैं, तो इस प्रकार से उद्योगों के अस्थानीकर्ण के कारण कहा जाता है, यह मैंने आपको आलेड़ी बता दिया, अगला प्रसाप दे जाए तो पिर्थिवी तलपरमानों वर्गों की आर्थिक क्रियाओं के अस्थापित होने से भौतिक तता सांस्कृतिक तत्तों का जो मिला जुला स्वरूप बनता है उसे आर्थिक द्रिस से भूमी या आर्थिक भूद्रिस कहते हैं और मनुस्यों की विभिन प्रकार की आर तथा परिवाह नियों ब्यापार से सम्मंधित आर्थिक क्रियाओं वाले छेत्रों में अलग परकार का आर्थिक भोद्रिस होगा तो यह होता आर्थिक भोद्रिस मलब अलग-अलग अस्थानों पर अलग-अलग टाइप के परकार से आर्थिक क्रियाएं होती हैं ठीक है तो अलग-अलग अस्थानों पर इसको अलग-अलग राम से جानते काटो और जलाओ किरसी भी इसको कहते हैं अस्थानान्तर सिल किरसी में किरसक जो होता है एक भूमी को साप करता है फिर उस पर फ़सल उगाता है और फसल काटने के बाद दो चार बार फसले और उत्पन करता है उसके बाद में जब उस भूमी की और बरता कम हो जाती है और बरता कम हो जाती है तो जब और बरता कम हो या चीन हो जाती है फिर उसके बाद में उस अस्थान को छोड़ करके दूसरी भूमी पर जाते हैं फिर जंगल को काटते हैं और उसको जलाते हैं जाडियों को फिर उसके आदे खेत का निर्मार करते हैं और फिर उसमें किर्सी करते हैं और एक प्रकार से यही प्रकरिया बार बार करते रहते हैं और छेतर लगातार बदलते रहते हैं जैसे मिट्टी की रुबरक चमता कम ऐसी स्थिती या इस परकार की कर्सी को अस्थान अंतर्ण सिल कर्सी कहते हैं और इसको काटो और जलाओ कर्सी इसलिए भी कहते हैं चुक्किस में ये कर्सी खासर के आदिम परकार की कर्सी है जंजाती के लोग इस परकार की कर्सी को ज़्यादा करते हैं और जंगल को काटते और जलाते हैं, इसलिए इसको काटो और जलाओ किरसी भी कहते हैं, ठीक है, अस्थानांतर से लिए किरसी उस्णार्द बनों में मलब उस्ण और आर्द, जो एक प्रकार से आद्र, उस्ण और आद्र बन, मलब जिसमें उस्णता भी होती, गर्मी भी होती उस परकार के बनों में अधिक की जाती है और इसमें साधारतया यंत्रों का खासर के कुदाल का प्रियोग खुरपी का प्रियोग इन्हीं सभी का प्रियोग करके खेती की जाती है इसे लदांग में खासर के मलेसिया यानि इंडोनेसिया में इसको लदांग कहा जाता है यहां तक कि भारत के अलग-अलग अस्थानों में इसको एक प्रकार से अस्थान अंतरन सेल किर्सी को अलग-अलग नामों से जानते हैं तो अस्थान अंतरन सेल किर्सी का मतलब यह होता है कि जंगल को काटते हैं जलाते हैं और खेती कियों की भूमी बनाते हैं वहाँ पर 2-3-4 साल किर्सी करते हैं फिर भूमी में जब किर्सी कम होने लगती फिर उसको छोड़ करके दूसरे स्थान पर जाते हैं फिर किर्सी करते हैं तो यह किर्सी होती है जंगलों में ही प्राया किर्सी होती है उश्न और आदरबनों में किर्सी की जाती है ठीक है प्रापट से अब लोग बताने का प्रियास करेंगे ट्रक किरसी नगरों से दूर जहां सबजीयों तो था फसलों के उत्पादन के लिए अनकूल जलवायो दसाएं उपलब्ध होती हैं वहां उन्हें उगा करके ट्रकों या प्रसीतक युक्त गाडियों के द्वारा नगरों में पहुचा दिया जाता है ऐसे छेत्रों में उप्युक्त जलवायो दारा फसलों के जल्दी तयार हो जाने का लाग मिलता है जिससे उत्पादक किरसक को बजार में उनके उत्पादन का उचा मूल मिल जाता है और ऐसे किरसक वर्ग में केवल एक या दो फसले ही पैदा हो होती है वहां पर एक प्रकार से जहां पर खेती हो सकती है तो वहां पर उन्हें एक प्रकार से उगा करके ट्रकों या परसीतन युक्त जो गाडिया होती है उनके दोरा नगरों में पहुंचा दिया आता है तो यह होती है ट्रक फार्मिंग ठीक है अगला प्रसाम देखेगा 25 नमर प्रस्ट सुस्क किरसी सुस्क भूमी करसी सिचाई के लिए सिचाई के बिना ही करसी करने की तक्झिकी होती है और यह उन छेत्रों के लिए उपयोगी होती जहां बहुत कम वर्सा होती है इसके अंतरगत उपलब्द सीमित नमी को संचित करके बिना सिचाई करके ही फसले उगाई जाती है सुस्क किरसी का मलब होता है बिना सिचाई की किरसी को उत्पादित करना ऐसे में क्या करते हैं जो मिट्टी की नमी है उसको बनाए रखने के लिए कई परकार की वीदियां अपनाई जाती है वर्षा के कमी चुकी होती है और इसी कावल से मिट्टी की नमी को बनाए रखने तथा उसे बढ़ाने Chuck, नमी को बढ़ाने का निरंतर प्रियास किया जाता है इसके लिए गहरी खुदाई की जाती है और वास्पी करण को रोकने का प्रतन किया तक गहरी जुताई करके और इस परकार की करसी बिसेस रूप से भूमद सागरी जो परदेश हैं वहाँ पर और अमेरिका के कोलंबिया और पठार का जो इलाका है वहाँ पर आपको सुस्क टाइप की करसी आपको मिलेगी ठीक है जहाँ पर वरसा नहीं होती है और नमी को एक परकार से बना करके सिचाई के भी साधन उतनेवल अब्द नहीं है तो बिना सिचाई करसी करने की तकनीकी 26 नमर परसनाब देखेगा 26 नमर परसनाब की स्किन पर आ चुका है बहुत ही important question से आपकी परिच्छा के दिष्टी से धायर नकिएगा परिच्छा के दिष्टी से बहुत ही important परसन है प्रस्न है गहन किर्सी क्या होती है गहन किर्सी को सगन किर्सी भी कहा जाता है गहन किर्सी या सगन किर्सी किर्सी उत्पादन की वह प्रनाली है जिसमें कम जमीन में अधिक परिसरम पूजी और बरक या कीट नासक आधी डाल करके अधिक उत्पादन लिया जाता है इसमें एक ही भूमी पर वर्स में कई फसले बोई जाती हैं या खेती खासर के भारत में, चाइना में, बंगला देश में, स्री लंका में और जापान इन देशों में आपको गहन किरसी मिलेगी गहन किरसी में एक ही खेत में कई फसले उत्पादित हो गई जैसे कि गन्य के खेद में भिंडी बो दिया या गन्य के खेद में कोहणा लोकी बो दिया इसी प्रकार से और भी तमाम प्रकार की किरसी होती कि उपर लोकी आपकी है और नीचे कुछ और बो दिया ठीक है तो इस प्रकार से ये खेती होती है गहन किरसी खासर कि इसको सघन गजिन किरसी कहते हैं ठीक है कम जमीन चुकी होती है और अधिक परिसरम लगता है किरसी करने में पूजी और उर्बरक जो होते हैं और कीट ना सके सब जादा लगते हैं इस किरसी में ठीक है तो इसमें एक ही भूवी पर एक वर्स में कई फसले बोई जाती हैं खासर के वो होती है गहन किरसी एक साथ ही भी एक खेत में बोई दी आती है और एक साल में कई बार मलब दो तीन बार जैसे सरसो और गिहों बोई दी आता है एक ही में ठीक है या लाही बोगर के फिर गिहों बो दियाता है या गंदा काटने के बाद में गिहों तुरंद बो दियाता है तो इस परकार से कभी-कभी क्या होता है कि एक ही खेत में दो-दो किरसी कभी-कभी क्या होता है कि इस साल में दो बार या तीन बार किरसी ऐसी किरसी की जाती भारत और चाइना में खासर के इसके अलाओं बंगलादेश जापान और स्रिलंका में भी इस प्रकार की करसी आपको देखने को मिलती है 27 नमबर परसन है आर्थिक भोगोल की परिभासा बहुत महत्पोर परसन है आपके परिच्छा में 100% ये परसन आएगा आर्थिक भोगोल की परिभासा देखें आर्थिक भोगोल जो है आर्थ तंतर के छेतरी संगठन, परत्रूप एवं परकृरिया का अध्यन करता है मतलब आर्थ तंतर में अगर देखें इको नामी में खास करकें तो चार चीजे बहुत important है, एक तो उत्पादन, एक उभोग, एक बिनमय और एक बित्रड, इन्ही चारों point पर ये चार खंबें हैं, ये चार pillar हैं और इन्ही चार pillar पर एकोनामिक्स पूरा ठिका हुआ है, और चुकि आप पड़ रहे हैं, एकोनामिक जियोग्राफी, आर्थ इक भोगोल करता है, ति कहाँ पर क्या उत्पादन होता है, कैसे होता है, वहाँ की अन्कूल दसाएं कैसी है, जो वहाँ पर इचीजे हो रही हैं उत्पादन, अब उत्पादन में किरसी भी हो सकती है, और पसुपालन तो किरसी में ही सामिल है, इसके इलामा तमाम परकार क और भी जो धातुय है जो धातुय घैसे तमाम प्रकारिक चीज़े levar चीज ratio होती हैं जो इसमें सामिल हो सकती है और भूग・ ल्लब एक प्रकार से कहां के लो कहां भूग मल्लब यूज में क्या ले रहे हैं और किस प्रकार से उसका भूग कर लें वो होता है बीनमै एक्स्चेंज करना चुल है रहां बितरण माने होता है कहाँ पर क्या पाया जाता है और पाया भी अगर जाता है तो प्रकार से वह कहां कहाँ पर जो आपने एक प्रकार से उत्पादित किया वस्तूओं को और उसका उभोग करने वाले कहां कहां पर पाय जाते हैं उनका बटवारा कैसे कैसे किया जाता है कहां पर क्या पाय जाता है और किस प्रकार से जो आयात निर्यात होता है तो खासर के किस तरीके से चाहे रेल मार्गों की बात की जाए चाहे जल मार्गों से चाहे वायो मार्गों से किस प्रकार से जो है जो आपने मलब वो उत्पादित की है वस्तूओं को उसको किस प्रकार से आप भेजेंगे किस प्रकार से बित्रित करेंगे तो ये चार पॉइंट होते हैं मुखिरूप से आर्थिक भोगोल की ठीक है चार खंबे आरी मर्फी बड़ी जबर्दस परिवासा देते हैं इसकी आर्थिक भोगोल की कहते हैं कि आर्थिक भोगोल मनुस की जीविको पारजन की बिधियों में एक से दूसरे अस्थान पर मिलने वाली समानता और विसमता का अध्यन करता है ठीक है आर्थिक भोगोल क्या करता है मनुस की जीविको पारजन की बिधियों में खासर के जीविको पारजन की बिधियों का प्रियोग मनुस जो होता है एक अस्थान पर किसी दूसरी तरीके से करता है और वही दूसरे अस्थान पर हम जाएंगे तो मनुस दूसरे तरीके से अपने जीविको पारजन के लिए कई बिधियों को अपनाएगा यानि मनुस जो ह जेविको पारजन की विध्यों कोई प्रकार से अलग-अलग स्थानों पर अलग-अलग तरीके से अपनाता है तो इसी समानता और विसमता का अध्यन करता है आर्थिक भोगोल आरी मरफी कहते हैं अलग जंडर कहते हैं आर्थिक भोगोल की परिभासा को देते हुए कि आर्थ अर्थिक भोगोल पर्थवी तलपर उत्पादन बिन्मय और उभ्भोग की वस्तों से रिलेटेड मानिविय कारियों की छेत्रिय विभिनताओं का अध्यन करता है। अर्थिक भोगोल ठीके पर्थवी तलपर जो तमाम परकार के उत्पादन बिन्मय और उभ्भोग की वस्तों से सम्मंधित मानिविय कारियों की छेत्रिय भिनताओं होती उन्ही का अध्यन करता है। जैसे की एक नदी या नहर या जील को नवगम में उस स्थिती में हम कह सकते हैं या कहा जाता है यदि इसकी गहराई चोडाई और इसकी गती इतनी हो कि कोई जलियान इसे आसानी से पार कर जाए। तो उसको बोलते हैं नवगम या सुगम में। रा में आने वाली बाधाय जैसे की चटाने और पेन ऐसे हो कि उनसे बच करके जहाज निकल सके। साथी साथ पुलों की निकासी भी प्रियाप्त होनी चाहिए ताकि जहाजे निकल सके। की जिससे नाव जो है जा सके। ठीक है नाव या जो जहाज होती ही पानी वाली बड़ी बड़ी वो एक परकार से ब्यापारिक दिश्ट कोड से जो जाती हैं ब्यापारिक आदान प्रदान के लिए आयात मिर्यात के लिए वो जहाज एक परकार से जा सके आसानी से कोई मार में बाधाए नाए तो इस परकार की नहर को हम नौगा में नहर कहते हैं 29 नमबर परसना आप देखेगा सरबर्त सुलब पदार्थ क्या है तो उद्योग में प्रियुक्त होने वाली वह कच्ची समागरी जो हर जगह पर आसानी से मिल जाती है जिनका मूल हर जगह पर समान होता है सरबर्त सुलब पदार्थ कहे जाते हैं उन्हीं को कि हमेशा मिल जाते हैं और सस्ते माल में मिल जाते हैं और हर जगह वही दा में मिल जाते हैं वो होते हैं सरबर्त सुलब पदार्थ तीसवा परसन है अस्थानिय पदार्थ अस्थानिय पदार्थ क्या है भाई तो उद्योगों में प्रिक्त होने वाली वा कच्ची समागरी जो किसी अस्थान विसेज पर पाई जाती है वो अस्थाई पदार्थ कहलाते है ठीक है अस्थानी पदार्थ क्या होते हैं महलब उद्योगों में प्रिक्त होने वारे जो कच्छी समागरी है वो किसी अस्थान विसेश पर पाई जाती है तो महलब कि केवल वहीं पर पाई जाती है तो वो अज़ा एक प्रकार से अस्थानी पदार्थ कहे जाएंगे ठीक है 31 अमबर परसन है भारत में लव इसपात के प्रमुख केंदर कौन कौन से उसको बताएं तो भारत में लव इसपात उद्योग के प्रमुख केंदर निम्न है पहला है आप देखिएगा Tata Iron and Steel Company जमसेथपुर में है दूसरा है Indian IRL Iron and Steel Company बर्नपुर कुल्टी एवं हीरापुर में आपको मिलेगी तीसरा है बिस्वे स्वराया लोहा एवं इसपात लिम्टेड भद्रावती में रावर केला इसपात लिम्टेड भिलाई इसपात लिम्टेड दुरगापुर इसपात लिम्टेड बोकारो इसपात लिम्टेड यह सब भारत में लव इसपात के प्रमुक केंदर है जहां से लवी स्पात उद्यों के प्रकार से जहां पर अस्थापित है और एक प्रकार से बहुत अधिक मातरा में उत्पादन भी करते हैं इसके अलामा और भी है जिसे बिजय नगर में आप देखते हैं बिजय नगर हो गया करनाटक में है विसाखा पतनम में है एक प्रकार से इस पाथ लिम्टेड ठीक है आंधर प्रदेश विसाखा पतनम का इसके लावा सलेम एनि तमिल नाड़ू का दैतारी उडिसा में है इसम नए कारखाने जो है अस्थापित किये गए है अभी अगला प्रसने 32 अंबर को इसमसाब देखेग प्रसन है अंतर रास्टिय ब्यापारिक परिवहन के प्रमुख महानागरिये मार्ग बताएं तो अंतर रास्टिय ब्यापारिक परिवहन के प्रमुख महासागरिये मार्ग निम्न है पहला है उत्तरी अटलांटिक मार्ग जो की अंतर रास्टिय ब्यापारिक परिवहन का ए अरेबियन सागर व्यापारिक मार्ग छठा है प्रसांत महा सागर मार्ग सातवा है सोज नहर मार्ग आठवा है पनामा नहर मार्ग तो यह सब महा सागर यह मार्ग है यह जल मार्ग है जो कि प्रकार से important भूमका निभाते हैं तो इस प्रकार से आपने revision क्लास में कुछ important परसनों के बारे में जाना जिनसे आपकी परिछाएं प्रसम बन सकता है इसके अलावा आपको बताऊंगा जियोग्राफी का मार्ग पेपर हमने दिया है उसको आप देख लीजेगा तो आप और अच्छे तरीके से जान पाएंगे इससे पहले हिंदी का मार् परसनों के लिए इंपॉर्ण परसनों मद्दिकाल इतिहास का हिस्ट्री आप मार्ण वर्ड आपको पढ़ना 1413 से लेकर के 1950 इस भी लिखित मालग पर है इसको भी आप देख लीजेगा अब एलेबल है महा संग्राम रिभियन क्लास हिंदी की आप देख लीजेगा हिंदी अनुबाद वाली बहुत इंपॉर्ण है फोर्ट समिस्टर की तो आप जिस परकार से अभी जियोग्राफी में आपने समझा ऐसे ही आपको हिंदी अनुबाद में मिल जाएगा तो उसको भी देख लीजेगा राजनिती बिज्यान में बेस्टन पॉलिटिकल थाट पढ़न है तो लिखित मालब पर इसका भी अभी अबेलेबल है आप देख लीजेगा बहुत इंपॉर्ण है इसके लिए सिक्षा सासर का मालब पर आप देख लीजेगा साइकोलाजीकल प्रस्पेक्टिब साफ एजुकेशन का भी लेबल है प्राचिन इतिहास भाए पॉलिटिकल ह जिसमें आपको पढ़ना था ठीक है इसके अलामा सैन विग्यान का हमने दे दिया इस्टाटेजिक थाट के बारे में लिखित मारदे पर बहुत ही जवर्दस तरीके से आप देख लिजेगा जियोग्राफिक का मारदे पर दिया है तो आप देख सकते हैं इकोनामिक जियोग् आपको मिल जाएंगे धनी बाद मिलते हैं फिर नेक्स्टी वीडियो में तब तक के लिए जहन जबारत आप सभी का बहुत बहुत धनी बाद हमारे से जुड़ने के लिए इसी प्रकार से अपना प्यारा में से बनायरे कियेगा बहुत बहुत धनी बाद गुड़नाइट आला भी बहुत बहुत धनी बाद में